जो second हमारा main goal था that was reduction of poverty तो हम assessment and impact of economic reforms की बात कर रहे हैं जिसमें हम चाहते थे कि जो poverty है poverty कम हो ओके यह हम चाहते थे जो हम trickle down effect की बात कर रहे थे trickle down effect जियानी की अगर development हो रहा है overall country का development हो रहा है तो उसका जो फाइदे होते हैं वो फाइदे should trickle down and reach to all sections of our society जितने भी हमारे चाहे वो rich हो चाहे poor हो चाहे middle class की लोगो कोई भी हो सब तक जो development का जो effect है वो पहुचना चाहिए अगर development का effect सब तक नहीं पहुचा तो वो जो है development ही नहीं रहा वो क्या ही development है तो इंडिया में अगर हम बात करें तो हम जो है poverty reduction पे हमने बहुत ध्यान देया था और यहाँ पे जो डॉक्टर गुपता एक बंदे है उन्होंने बोला था कि भाई इंडिया में जो poverty reduction है अगर poverty reduction की बात करें poverty reduction मतलब की poverty reduction यानी reduction of the percentage of people below the poverty line poverty line के जो नीचे जो जितने लोग है उनका reduction कितना हुआ तो अगर हम data से यह समझे तो 1983-1990-91 का अगर हम data देखें तो this was around 3.1% पर एनम बट यह जो है यह data जो है 1990-91 और 1997 इसके बीच का हम देखें तो it reduced to यह कितना हो गया वह 1% पर चला गया तो इसका मतलब क्या है कि 1990-91 और 1997 इस इस पिरिड पर यह 1% आपको data देखेंगा और अगर हम बात करें poverty percentage की poverty percentage की अगर हम बात करें poverty percentage अगें वही people जो कितने लोग जो है वो रहते है poverty line के नीचे तो वो in fact कम देखो कम होना चाहिए था बट वो कम ना होके वो क्या हुआ वो increase हो गया ओके वो increase होता चला गया and increase होके क्या किया वो poverty percentage it increased from 35.7 to 37.23 तो यह figure जो है यह आपको increased figure यहाँ पे देखने को मिलेगा इसके बाद एक है world bank के dr. गौरवदत so dr. गौरवदत ने क्या किया उन्होंने जो है dr. गौरवदत world bank के उन्होंने एक article लिखा था this article was regarding की has poverty declined since economic reform तो इन्होंने भी वोई सवाल पूछा था कि अगर हम poverty की बात करें और economic reforms की बात करें और economic reforms का period आपको पता ही है 1991 तो इसके बाद और इससे पहले क्या reform के आने के बाद poverty में कोई reduction हुआ है कि नहीं यह सवाल इन लोगोंने किया था तो इन्होंने बहुत सारी चीजों को compare किया था अगर इन्होंने बात करें poverty gap index को इन्होंने देखा था headcount index देखा था ऐसे different types of indexes उन्होंने देखे थे and compare आप तभी करोगे आप इससे पहले का data इन्होंने देखा इसके बाद का देखा okay so pre reform data इन्होंने देखा और post reform period का इन्होंने data देखा and उस data को जो है इन्होंने बैट के compare किया so his study does not only compares the poverty percentage but also studies the depth of poverty तो इन्होंने जो है कुछ conclusions निकाले okay इन्होंने conclusion में सबसे पहला conclusion यही निकाला कि जो mid 1980s का जो दौर था ये mid 1980s का दौर जो था it seemed to be a significant watershed in the evolution of living standards in India while there was a mark decline in both rural and urban poverty rates between 1973 to 74 and 86 to 87 there is no sign of anything comparable now so यहां पे जो है वो 1980s की बात कर रहे हैं जिसमें वो यह बोल रहे हैं कि भाई उस दौरान जो है आपको जो है decline देखने को मिला था okay इस दौरान आपको decline आपको देखने को मिला था both in चाहे हम urban poverty की बात करें चाहे हम rural poverty की बात करें कि दोनों में जो है आपको जो है काफी जादा decline आपको यहां पे देखने को मिला था ऐसा जो है ऐसा compare करने के लिए आज के पास अभी फिलाल तो देखो हमार पास data की अगर हम बात करें तो data में related to three poverty measures up to mid 1991 the rate of decline since then is not significantly different from zero अगेन जो है यही बोला जारा है कि इतना जादा आपको gap नहीं इतना जादा आपको decline नहीं देखने को मिल रहा है चाहें आप कोई भी poverty measures के लिए उन्होंने काफी सारे चीजें उन्होंने देखे थे काफी सारे aspects इन्होंने देखे थे बट आपको जो वजह decline है decline में क्या इतना जादा gap आपको देखने को भी लेगा जादा आपको gap जो है यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा अगेन हम अगर बात करें अर्भन सेक्टर की तो सकतर। तो में अगेन यहां पर आपको ज्यादा डिक्लाइन नहीं देखने को मिला। So, अगर हम rural sector की बात करें, second point में हम अगर rural sector की बात करें, third point में अगर हम urban sector की बात करें, कोई भी तरीके का significant difference आपको जो है यहां देखने को बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है. And fourth important conclusion was that while the urban sector appears to have a continued its trajectory of growth and poverty reduction throughout the 1990s, rural poverty reduction was choked off by lack of rural growth. So, fourth point में यह वो बोल रहे हैं कि भाई अगर आप rural और urban sector को compare करो, rural area और urban area को आप अगर compare करो तो यहां पर urban area में फिर भी चलो थोड़ा बहुत इन लोगों ने हाथ पैर मार के urban area वाले लोग जो है poverty से बाहर निकलने की इन्होंने कोशिश करी और यह निकले भी थे और यहां पर poverty reduction जो है थोड़ा बहुत हुआ भी था, but rural area में क्या हुआ, rural area में यह चीज आपको देखने को नहीं मिला, यहां पर in fact poverty reduction एक तरीक के से रुख ही गया था, यहां पर reduce नहीं हो रहा था, वो reduce इसलिए नहीं हो रहा था कि यहां पर development नहीं हो रहा था, देखो पहले के दौरण जो rural area वहां पर जाधा development नहीं होता, तो वो बस पिछडे लोग थे, वहां ना कोई नहीं technology वो लोग यूज करते थे, ना कोई modernization वहां पर होता था, जिस कारण वो लोग जो थे, development के रहा से कहीं वो छूटते चले जा रहे थे और वो छूट भी गए थे, इस कारण अगर आप data देखोगे तो urban sector में आपको जो है कम poverty reduction ज़्यादा poverty reduction देखेगा as compared to your rural area, अगर हम overall data की बात करें, overall data में आपको हम यही बता सकते हैं कि जो reduction है, reduction in poverty, वो even though वो थोड़ा कम हो रहा था, बट क्योंकि जो rural area है, वो rural area में ज़्यादा आपको improvement नहीं देखने को मिला, इस कारण जो है, पूरा overall reduction in poverty was slow, so यह rural area में क्योंकि कुछ खास हो नहीं रहा था performance इसलिए, जब आप हम overall देखते हैं तो overall अगर आप देखोगे पूरे इंडिया का तो आपको लगेगा कि भाई, जो है reduction in poverty का जो growth rate गर हम बात करें, वो growth rate बहुत ही जादा slow था, विच अगेन यहाँ पर question mark आता है कि भाई, ऐसा अगर है, तो reform का फाइदा ही क्यों हुआ, जो हम लोगों ने इतने महनत करके जो reforms वगेरा लेके आये थे, अब reform का फाइदा ही क्या हुआ, जब यहाँ पर किसी भी प्रकार का data में आपको growth के figure, यह figures अगर हम देखे तो किसी भी प्रकार का growth जो है, आपको देखने को इतना जादा नहीं मिल रहा था, तो इसी कारण mainly rural के कारण ही हो रहा था, यह सारा क्योंकि यहाँ पर देखो, इंडिया में mainly जो है, उस ताइम अग्रिकल्चर पर focus होता था, अगर आप अगर आप अग्रिकल्चर में ही जो है, अगर आप वहां पर शुद्ध के आपको यहां को देखने को मिल नहीं रहा था, अगर हम 1991 का प्रिय आप बश्ट अगर हम देखे तो आपको यहां पर कुछ खास पर्फॉर्मन्स जो है, यहां पर हम क्योंकि topic पढ़ रहे हैं assessment and impact of economic reforms का तो हम economic reforms के कारण क्या reduction in poverty हुआ भई कुछ खास यहां पर फरक ऐसे नहीं देखने को मिलता अगर हम rural और urban का साथ में लेकर compare करें तो इतना कुछ खास फरक नहीं पढ़ा है